नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में मैं advocate piyush mittal आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, जहां मिलती है आपको सही legal नॉलेज और सही legal advice. दोस्तों, आज मैं आपके साथ ऑनरेबल Supreme Court की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट पर बात करूंगा, जो कि पत्नी के maintenance यानी कि भरण पोषण से रिलेटेड है। दोस्तों, इस केस में एक पत्नी अपने maintenance के लिए, भरण पोषण के लिए high court और Supreme Court तक जाती है, पर कोई भी कोर्ट इंक्लूडिंग Supreme Court उसको किसी भी तरह का रिलीफ नहीं देती और पत्नी का इंटरिम maintenance को डिक्लाइन कर दिया जाता है, रिजेक्ट कर दिया जाता है। दोस्तों, यदि आपके केस में भी कुछ ऐसे ही फैक्ट्स हैं तो आप भी इस जजमेंट का इस्तेमाल करके पत्नी के maintenance या इंटरिम maintenance को बंद करवा सकते हैं, खत्म करवा सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या था पूरा मैटर, क्या थे केस के फैक्ट्स और किन ग्राउंड पर high court और Supreme Court के द्वारा पत्नी के maintenance को रिजेक्ट किया गया। दोस्तों, वीडियो को आपने अंत तक जरूर देखना है, क्योंकि यदि आपने कोई भी पार्ट मिस किया तो आपको पूरी बात समझ में नहीं आएगी। और यदि आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा करके ऑल का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट Videos की अपडेट मिलती रहे। इनकेस आपकी कोई भी legal समस्या है, Legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप Callme4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए वापस अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं। दोस्तों, जब पत्नी अपने पति का घर छोड़ करके मायके चली जाती है तो ऐसे में 498 ए के साथ साथ पत्नी maintenance का भी केस जरूर फाइल करती है। और बहुत सारे केसेस में ये भी देखने को मिलता है कि maintenance केस उन पत्नियों के द्वारा भी फाइल किया जाता है जो अच्छा खासा कमा रही होती हैं, जॉब कर रही होती हैं। दूसरी तरफ पति के लिए पत्नी का maintenance, चाहे वो फाइनल maintenance हो चाहे वो इंटरिम maintenance हो, दोनों ही पति के लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द होते हैं। दोस्तों, पति पत्नी को maintenance या इंटरिम maintenance इसलिए नहीं देना चाहता क्योंकि वो हमेशा ही उसे अपने पास रखना चाहता है। वो नहीं चाहता कि पत्नी मायके जाकर के रहे, लेकिन पत्नी बुलाने के बावजूद वापस नहीं आती है और छोटी-मोटी बातों को या छोटे-मोटे लड़ाई झगड़े को, जो कि नॉर्मल वियर एंड टीयर है मैरिड लाइफ का, उसके बेसिस पर वो लिटिगेशन में चली जाती है। और ऐसे में यदि पत्नी खुद कमा रही है, खुद अर्न कर रही है, तो पति को एक रीजन और मिल जाता है कि वो पत्नी को maintenance इसलिए नहीं देना चाहता क्योंकि पत्नी खुद कमा रही है। दोस्तों, आज का हमारा केस भी कुछ ऐसा ही है। इस केस में पत्नी पति से तलाक लेने के लिए Divorce का केस फाइल करती है और फैमिली कोर्ट पत्नी की Divorce एप्लीकेशन को अलाउ कर देती है और पत्नी को Divorce ग्रांट कर देती है।
इसके बाद पति के द्वारा फैमिली कोर्ट के ऑर्डर को high court में चैलेंज किया जाता है। High court में अपील के दौरान पत्नी अपने और अपने बच्चे के maintenance के लिए सेक्शन 24 HMA की एप्लीकेशन फ़ाइल करती है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूँ कि सेक्शन 24 HMA में जो भरण पोषण, जो maintenance दिया जाता है, वो केवल लिटिगेशन के दौरान ही होता है। जैसे ही केस खत्म होगा, लिटिगेशन खत्म होगी तो maintenance भी खत्म हो जाएगा। पत्नी अपने और अपने बच्चों के लिए maintenance के साथ साथ लिटिगेशन एक्सपेंसेस भी मांगती है। लेकिन High court पत्नी की maintenance एप्लीकेशन को डिक्लाइन कर देती है और केवल बच्चों का maintenance बाँध दिया जाता है। दोस्तों, पति High court के ऑर्डर से खुश था क्योंकि उसे पत्नी को maintenance नहीं देना पड़ रहा था और बच्चे को maintenance देने में उसे कोई भी एतराज नहीं था। इस कारण से पति ने उस ऑर्डर की अपील नहीं करी। लेकिन पत्नी के द्वारा High court के ऑर्डर की रिव्यू पिटीशन फ़ाइल की गई, लेकिन पत्नी की रिव्यू पिटीशन भी रिजेक्ट कर दी गई। इसके बाद पत्नी High court के ऑर्डर को ऑनरेबल Supreme Court में चैलेंज करती है। Supreme Court के सामने पत्नी का कहना था कि उसे भी maintenance दिया जाना चाहिए और बच्चे का maintenance भी एनहांस कर दिया जाना चाहिए। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court के द्वारा ऑब्जर्व किया गया कि पत्नी खुद वर्किंग थी, कमा रही थी। ऐसे में Supreme Court का कहना था कि पत्नी maintenance के लिए एंटाइटल्ड नहीं है और High court के द्वारा पत्नी के maintenance को डिक्लाइन किया गया, वो बिल्कुल सही किया गया। ऑनरेबल Supreme Court ने बच्चों की पढ़ाई लिखाई के खर्चे को देखते हुए बच्चों का थोड़ा सा maintenance बढ़ा दिया, लेकिन पत्नी को कहीं भी किसी भी तरह का कोई रिलीफ नहीं दिया, किसी भी तरह का maintenance नहीं लगाया। दोस्तों, बच्चों को मेंटेन करने में पति को कोई भी आपत्ति नहीं थी। वो पत्नी को maintenance नहीं देना चाहता था क्योंकि पत्नी कमा रही थी, उसकी अपनी इनकम थी। इस तरह से पत्नी की भरपूर कोशिशों के बाद भी High court और Supreme Court के द्वारा पत्नी के maintenance को रिजेक्ट कर दिया गया, डिक्लाइन कर दिया गया। दोस्तों, इस केस से, इस Judgement से बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि यदि पत्नी खुद अर्निंग है, कमा रही है, तो ऐसे में वो maintenance या इंटरिम maintenance के लिए इंटाइटल नहीं है। और यदि पत्नी बच्चों की आड़ लेकर के अपना maintenance बंधवाना चाहती है तो वो भी पॉसिबल नहीं होगा, जैसा कि हमने इस केस में देखा। दोस्तों, इस Judgement पर, इस केस पर आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। क्या एक पत्नी जो कमा रही है, अर्निंग है, उसे maintenance मिलना चाहिए? क्या बच्चों की आड़ में पत्नी maintenance क्लेम कर सकती है? क्या इस केस में High court और Supreme Court के द्वारा पत्नी को maintenance ना देने का डिसीजन सही था आप क्या सोचते हैं, क्या विचार रखते हैं, जरूर शेयर कीजिएगा। और यदि आपकी कोई समस्या है, legal प्रॉब्लम है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। दोस्तों, इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।